Hello friends, welcome back to JRC English class. आज के आमरा एक्टा दारून English grammar शेखबो एबंग शेटी होलो basic sentence structure जेता आमाँ देर एके बारे root level ए भिशोंदर कार. प्रतमें आमरा जान भो जे parts of a sentence की की, subject, और थात a person or thing that does something. कुनों बेक्ती बा बोस्तु जे कीचु कोरे से एटी sentences subject ही से बहुशे एबंग एटी sentences होबार प्रतमें ही बहुशे. जामन he eats rice, से भात खाई, से एकाने subject और थात के भात काई, से भात काई, से subject. भर्ब, a word that expresses an action, occurrence, or state of being. एक्ती शब्दों जाक कुनों केचु काज कोरा बा घोटा के बोजाई. जामन आमरा एकाने बोला हम, he eats rice, eat एकाने खावा, भार्ब, object, a person or thing that receives the action of a verb. भार्ब जे काजटा से काजटा के ग्रहन कोरे, जे सेटा होलो object. और ताथ, he eats rice, से खाई, भात, से की खाई, भात, सो भात रहे खाने object. So, this is also an order of a sentence in English. इंग्राई देकिन्तु एभाबे ही sentence रर स्ट्राक्चर होई. प्रतों में subject, तार परे भर्ब, एबंग तार परे object. शो आम रहा पांस्टी अलादा अलादा पैटर्न देखबो, जे सेंडेंसेर कॉंस्टाक्षन क्यों आप होते बारे. Let's see different pattern of sentences. इंग्लिज सेंडेंसेस हैब five basic patterns. इंग्राई जीर पांस्टी basic pattern आचे. प्रतों में तो subject plus verb. जे सेंडेंसे सुरू subject भांग भार्ब थाके. जामोन रिफा sleeps, she is eating, John will come. दाखो एग्लो ते subject आचे, रिफा घुमाई, से खाचे, John आसबे, एग्लो ते किन्तु object नहीं. So this is one type of pattern of English sentence. दूनाम बोरे दाखो, तास second जामादेर pattern ता, subject, verb and object. एखाने दाखो, subject प्रतों में I like mango, she plays chess, और he drives car. दाखो, I subject, like verb and object हिसे में रुए जे mango, की खाई mango. she plays chess से chess खाले और दाबा खाले, एखाने chess टा object. So एखाने जे pattern दाखो, subject, तीन ता sentence से, subject, verb and object, these all have the same structure. ता है न, subject, verb and object. एखाने दाखो, third pattern. third pattern हिसे, subject, verb and adjective. एखाने आमरा sentence दाखो, adjective के यूज़ कोरवो, भार्वेर पोरे. जामाद दाखो, रीफा is busy. एखाने दाखो, रीफा होलो ब्यास्तो. So एखाने ब्यास्तोटा होलो adjective, भार्वेर पोरे पोरे बोसे चे. So this is another structure of English sentence. एर अखो में आरो उधारन होते बारे, she is beautiful, the boy is courageous. एर अखो मामरा बोलते बारी आरो अने. और थात, in this pattern, all are b-verb. एखाने दाखो, सब बुले b-verb आचे. सो बी-भार्वेर पोरे आमरा adjective यूज़ कोरे ची सही जो नुई. एर पोरे आमरा पोरबोर्ती pattern ने जाओ, pattern number 4. एकाने दाखो, subject plus verb plus adverb. एकाने गिन्तु भार्वेर पोरे आमरा adverb के सुरा सुरी बोश अच्छी. और तो आमरा जाने जे, an adverb describes a verb like an adjective describes a noun. एक्टा adverb यामन भार्व के क्वालिफाई करे, एक्टा adjective सुरा माबे नाउन के क्वालिफाई करे. आमरा पोरबुर्ती काले एरकम वीडियो दिये दोबो, कुन्टा adverb, कुन्टा adjective तारो पोरे, वीस्तर ये तो क्लास आस्वे. आमरा देखेने पो एटार पैटर्ने किरकम पाप उधरंटा आस्थे पाड़े. दाखो, रिता is here. रिता कोथा? रिता एक्वाने. इस भार्वेर पोरे दाखो, एक्वाने और तार adverb यूज़े चे एक्वाने. आबार दाखो, the trend moves slowly. So, the question is, how fast the trend moves? दाखो, कौतो दुरूतो ट्रेंटा चुट्चे ना slowly, धिरे-धिरे. So, एक्वाने, slowly टाए एक्वाने adverb. So, एभावे आमरा subject, verb, एबों adverb. एभावे एई पैटर्ने आमरा sentence तोरी कोते पारी. So, पाँच नमबर पैटर्न दाखो, subject plus verb plus noun. एखाने किया चे, this sentence describes a person or thing. एई sentence टाएकिन तो सेसे आमादेर noun बेक्ती बाँ बोस्तु के बोहादे बाडे. बाँ प्रानी के होते बाडे. I know Mr. Roy, he is a doctor, she has a cat. दाखो एखाने, प्रुथो में रोएखे subject, आपड़े verb, किनो सेसे आमादेर दाखो, noun रोएखे Mr. Roy, a doctor, a cat, these all are noun. So, आमरा पाँच्टी पैटर्न आमरा देखला हम sentence एर की की होते पाडे. So, these are the basic pattern of sentence structure. एटा युन आमादेर मादेर माद राखतो हावे. So, review कोरेंने वो आरा एक बार, जे actual sentence से जे constructions रहलो subject plus verb plus object. एभाव है आमरा sentence construct कोरवो, तो basic sentence pattern आमादेर 5 प्रोकर आमरा देखला हम subject plus verb, subject plus verb plus object, subject plus verb plus adjective, subject plus verb plus adverb, subject plus verb plus adverb, subject plus verb plus noun. So, एभाव है आमरा sentence construction कोरते पारवो. I hope you understand the sentence pattern, कि भाव है आमरा construct कोते पारे, the basic pattern of sentence. So, आब रेक्री एरकम वीडियो निया आशबो, अबावा तो एपर जन तोई, so keep watching and stay with me. Thank you very much.